नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे पितृ दोष से मुक्ति के उपाय के बारे में। पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें और अपना प्यार व साथ देने के लिए हमारे चैनल World Best Magic को सब्सक्राइब करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में पितृदोष सबसे बड़ा दोष माना गया है। पितृदोष से पीड़ित व्यक्ति का जीवन बहुत कष्टों से भरा होता है। जिसकी कुंडली में पितृदोष होता है उसे हमेशा धन की कमी रहती है। संतान से संबंधित बाधा या विवाह या वैवाहिक जीवन में परेशानियां बनी रहती हैं और मानसिक अस्थिरता रहती है। दोस्तों, पितृ हमारे पूर्वज होते हैं जिनकी मृत्यु हो चुकी है, परंतु जिन्हें मुक्ति नहीं मिली है और उनकी आत्मा भटकती रहती है। जो लोग पितृपक्ष में पितरों का श्राद्ध नहीं करते हैं उनकी संतान की कुंडली में पितृदोष लगता है। दोस्तों, पितृ पक्ष को श्राद्ध पक्ष के रूप में जाना जाता है। पितृ पक्ष भाद्रपद शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा से शुरू होकर अश्विन मास की अमावस्या तक 16 दिनों के बाद ही समाप्त होते हैं। पितृ पक्ष में अपने पूर्वजों की पूजा करते हैं। पितृ पक्ष के दौरान लोग अपने पूर्वजों का तर्पण करवाते हैं और उनकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करते हैं। ऐसी मान्यता है कि जो लोग पितृ पक्ष में पूर्वजों का तर्पण नहीं कराते उन्हें पितृदोष लगता है, जिससे मुक्ति पाने का सबसे आसान उपाय पितरों का श्राद्ध कराना होता है। श्राद्ध करने के बाद ही पितृदोष से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे श्राद्ध पक्ष में पितृदोष से मुक्ति के उपाय के बारे में। पितृ पक्ष में रोज पितरों के निमित्त जल, जौ और काले तिल पुष्प के साथ तर्पण करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और पितृदोष दूर होता है। श्राद्ध पक्ष में अपने पूर्वजों की मृत्यु तिथि पर किसी ब्राह्मण को अपने पूर्वजों की पसंद का भोजन जरूर कराना चाहिए। श्राद्ध पक्ष में पितरों के निमित्त श्रीमद् भागवत गीता का पाठ करने से भी पितरों को शांति मिलती है और पितृदोष से मुक्ति मिलती है। पितृपक्ष में गया जी जाकर अपने पितरों से निर्मित श्राद्ध करें तो भी पितृदोष दूर होता है। पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए आप सर्वपितृ अमावस्या या हर महीने की अमावस्या के दिन कुछ उपाय करके पितृदोष से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। अमावस्या के दिन पितरों के नाम धूप देने और ब्राह्मणों को भोजन कराकर दान दक्षिणा कराने से पितृदोष दूर हो जाता है।
अमावस्या के दिन गरीबों को वस्त्र और अन्न आदि का दान करना भी पितृदोष से मुक्ति दिलाता है। अमावस्या के दिन एक नारियल फोड़कर उसका कुछ हिस्सा और कुछ मिठाई गोबर के कंडे पर अग्नि के धुएं पर पितरों के निमित्त चढ़ाएं। गाय को रोटी या चारा खिलाने से भी पितृदोष से मुक्ति मिलती है।
तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। साथ ही साथ इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अवश्य शेयर करें और हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।